कहां पढ़ने जाती हैं? कर्वित मद्धि दियाले रगाई तो क्या दिकत होता है आपको? परसाथ में रोड नहीं रहने से श्कूल छूप जाता है परसाथ में किस्चर भर जाता है किस्चर रहने से श्कूल नहीं जा पाते है हम एक दिक लगता है हमें काजी परसानी होती है अचित चूप जाता है अचित से श्कूल नहीं बनाने से 75 पर 27 ठाजरी पूरा नहीं हो पाता है आप इसे रोड से रोज जाते है दम नित्तम दीन आना जाना इसी साहल कहा जाते हैं आप?! ठागता ट्रश के लने से श्कूल प्रोगलम है कहीं उच खावाल कहीं गढधा कहीं उचा बहुत ज्यादा प्रोगलम है अजादी के 79 साल बीच जाने के बाद भी करपी पर खंड के रोहाई से केस्वर भिवा तक जाने वाली रोड आज तक नहीं बने रोड ना बनने के कारण लग भग 15 गाउं के 30,000 लोग इससे हो रहे हैं पर भावेते सरकारी उदासींता के कारण आज डख नहीं बनी है सड़क यह रोड नहीं बनने रहने से आपको क्या परशानी होती है आने जाने परशानी है आप परड़ साइकल से ही जाते हैं स्कूल तो बरसाद के दिन में कैसे जाते हैं इस रोड को छोड़ना पड़ता है अपको तो इस रोड को छोड़ना पड़ता है अपको तो बरसाद के टाय में इसमें साइकल आपकी नहीं चल पाती है तो आपको कितना दूर पड़ जाता है से दूसरे रोड से घूम के जाने में? जाए पांच किलो मेटर के दूर ही पड़ जाती है? तो इस रोड के बनने में आप लोग नो कुछ परियास किया था? हाँ बहुत परियास किया है, वीडियो को दिया, सियो इस रास्ते से बुजरते हैं कभी-कभी उनको भी दिया गया है लेकिन अब कुछ नहीं समाई हो तो अब क्या चाहते हैं? चाहते हैं यह रोड बन जाए, यह बहुत गाउं को जोडता है, वीडियाले को जोडता है हम और हमारा समुदाईया चाहता है कि जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं किर्प्या कर छेत्रिये बिढ़ायक प्रिसद्यव सिंकु स्वाहा जी के मुबाइल नंबर 94-1993-1993 पर कॉल करके दबाव बनाएं ताकि यहां रोड बन सके और चाहत छत्राओं और समुदाईय की समस्या का समादान हो सके मैं SM जफर इकबाल ग्राम गाधीपूर जिला अरवल राजबिहार से इंडिया अनहाट के लिए